हेलो फ्रेंड्स, हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। स्वागत है आप सभी का टीचर्स अड्डा के यूट्यूब चैनल पर, जहां पर आज हम डिस्कस करने वाले हैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट से रिलेटेड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। जी हाँ गाइस, जो हमारा UGC NET Paper 2 है कॉमर्स का, उसमें एक हमारी बहुत ही इंपॉर्टेंट यूनिट है, वो है बिजनेस फाइनेंस, राइट। तो हमारा जो बिजनेस फाइनेंस है, पहले ही इस यूनिट का जो नाम है वो फाइनेंशियल मैनेजमेंट होता था, लेकिन अब इस यूनिट का जो नाम है वो चेंज करके बिजनेस फाइनेंस कर दिया गया है। तो गाइज आज हम उसी बिजनेस फाइनेंस से रिलेटेड जो प्रीवियस हम ईयर हमारे क्वेश्चंस हैं उनको हम करेंगे, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने से आपको एग्जाम्स में पूछे जाने वाले जो क्वेश्चंस हैं उनका पैटर्न पता चलेगा कि एनटीए ने जो UGC NET के एग्जाम के क्वेश्चंस है वो किस तरीके से पूछे जाते हैं, किस ढंग से जो है क्वेश्चंस को पूछा जाता है। क्योंकि जो ये एग्जाम है इसको पहले ugc ने ugc कंडक्ट करती थी, उस टाइम पे जो एग्जाम में पूछे जाने वाले जो क्वेश्चन है उसका पैटर्न क्या था वो अलग था। फिर इसको क्या है सीबीएसई ने कंडक्ट करना शुरू किया, सीबीएसई के टाइम पे इसका जो पैटर्न था वो कुछ डिफरेंट था। और जब से एनटीए इस एग्जाम को कंडक्ट करे तो उसका जो एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछने का जो पैटर्न है वो क्या आपका टोटली डिफरेंट है, बिल्कुल चेंज हो चुका है। क्योंकि जो एनटीए है वो अब आपकी क्या है कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग, क्या है वो आपकी conceptual understanding. Just a minute guys, NTA जो अब क्वेश्चंस पूछती है वो आपकी पूछती है कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग से रिलेटेड। जी हाँ, कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग कि आपको किसी भी कॉन्सेप्ट की कितनी अंडरस्टैंडिंग है, कि, आपकी जो कॉन्सेप्ट है वो कितनी क्लियर है। क्योंकि गाइस अगर आपकी कॉन्सेप्ट क्लियर होगी, आपकी जो बेसिक फंडाज हैं कॉन्सेप्ट है, जो बेसिक कॉन्सेप्ट है, जो फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स है आपके कॉमर्स सब्जेक्ट से रिलेटेड, अगर आपकी वो क्लियर होंगी तो ही आप उस क्वेश्चन का जो है आंसर बड़े इजीली और बड़े स्मूथली से दे सकते हो और अपने एग्जाम को UGC NET को और जेआरएफ को अपना को क्या कर सकते हो, क्रैक कर सकते हो। लेकिन उसके लिए क्या है, आपकी जो कॉन्सेप्ट जो है, जो आपकी कॉन्सेप्ट है वो एकदम क्या है क्लियर होनी चाहिए, बेसिक फंडाज आपके एकदम क्लियर होने चाहिए, ताकि आप अपने एग्जाम को क्वालिफाई कर सको और अपना आपका जो ड्रीम है कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी में पढ़ाने का, उस ड्रीम को अपना पूरा कर सको। तो गाइज इसी के लिए कॉन्सेप्चुअल, आप सभी स्टूडेंट्स की कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग को बनाने के लिए ही ट्वेंटी थर्ड अगस्त, ट्वेंटी थर्ड अगस्त यानी कि जो हमारा कमिंग मंडे है, इस मंडे से टीचर्स अड्डा आप सभी स्टूडेंट्स के लिए जो UGC NET Paper 1 और पेपर 2 की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि अब क्या है UGC NET के एग्जाम की हमारी डेट्स आ चुकी हैं, 6 अक्टूबर से 11 अक्टूबर के बीच जो है हमारा एग्जाम होने वाला है। और मोस्ट प्रोबेबली जो कॉमर्स का एग्जाम की डेट है वो 11 अक्टूबर ही रहेगी, क्योंकि अगर हम पीछे के पिछले पैटर्न को देखें तो वहां पर हर बार जो कॉमर्स है, क्योंकि कॉमर्स से रिलेटेड जो एग्जाम वो बहुत ज्यादा जो कैंडिडेट है वो देते हैं, तो एनटीए जो कॉमर्स की एग्जाम है वो बिल्कुल लास्ट में रखते हैं, बिल्कुल लास्ट डे। तो यहाँ पर भी क्या है 11 अक्टूबर लास्ट डे, तो 11 अक्टूबर को क्या है आपका कॉमर्स का एग्जाम रहेगा मोस्ट प्रोबेबली। तो अभी इसी के रिगार्डिंग क्या है आप फॉर्म फिल कर सकते हो।
जो आपका ओपन है आपके लिए, जो ओपन है वो पाँच सितंबर आपकी लास्ट डेट है, पाँच सितंबर तक आप अपने फॉर्म को फिल कर सकते हो। और इसी के लिए क्योंकि अब आपके पास का बहुत ही लिमिटेड सा टाइम है, अराउंड फिफ्टी टू सिक्सटी डेज, यानी कि मोटे तौर पर अगर हम बात करें तो दो दो महीने आपके पास, और इन दो महीनों में ही आपको क्या करनी है, अपनी तैयारी करनी है। और गाइज यकीन मानिए जो तैयारी हमारी एग्जाम डेट से दो महीने पहले के टाइम पीरियड में होती है ना, वो तैयारी हमारा पूरे साल में नहीं हो सकती, क्योंकि लास्ट के टू मंथ में हम जितना सीरियस होते हैं अपने एग्जाम को लेकर कि हमें क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। अगर जो स्टूडेंट UGC NET के एग्जाम को क्वालिफाई करना ही चाहता है कि हाँ हमें इस एग्जाम को इसी अटेम्प्ट में क्लियर करना है, और गाइज मैं आपको बता दूं कि अब की बार का जो एग्जाम है वो बहुत ही स्पेशल है। वो स्पेशल क्यों है? क्योंकि अब की बार एनटीए ने दो एग्जाम्स, जो उसके दिसंबर 2020 में एग्जाम होने वाला था, प्लस जो उसका जून 2021 में एग्जाम होने वाला था, जो कोरोना की वजह से वो नहीं कर पाए, उन दोनों एग्जाम्स की जगह क्या है वो एक ही एग्जाम कंडक्ट कर रही है, राइट। तो जब और एक ही एग्जाम कंडक्ट कर रही है तो एनटीए को क्या है, हर बार अपने जितने भी टोटल कैंडिडेट्स उसके एग्जाम में अपीयर हो रहे हैं उसका सिक्स परसेंट उनको क्या करने होते हैं, क्वालिफाई करने करने होते हैं। तो गाइज जब अब दो एग्जाम्स की जगह एक एग्जाम लिया जा रहा है और उन एनटीए ने अपने ऑफिशियल नोटिस में साफ साफ लिखा है कि वो दोनों एग्जाम्स की जो स्लॉट्स हैं उसको क्या कर रही है, मर्ज कर रही है, मर्ज कर रही है, तो वहां पर जो उसको रिजल्ट है वो भी क्या करना होगा, ट्वेल्व परसेंट देना होगा। ट्वेल्व, अब आप ये क्वेश्चन करेंगे कि ट्वेल्व परसेंट कैसे देना होगा, राइट। तो सिक्स परसेंट तो आपका हो गया जी दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी का जो एग्जाम होना था, और सिक्स परसेंट हो गया जी आपका जून ट्वेंटी ट्वेंटी वन में जो एग्जाम होना था आपका। क्योंकि अब अगर ये दोनों अलग अलग एग्जाम होते तो छह परसेंट यहाँ पर डिक्लेयर होता रिजल्ट, छह परसेंट आपका जो रिजल्ट है यहाँ पर डिक्लेयर होता। लेकिन अब इन दोनों की जगह आपका एक ही एग्जाम हो रहा है और वो हो रहा है छह अक्टूबर से ग्यारह अक्टूबर के बीच बीच। जब एग्जाम एक हो रहा है तो इसका जो रिजल्ट है वो अब छह परसेंट की बजाय बल्कि कितना जाएगा, बारह परसेंट, क्योंकि एनटीए ने अपने ऑफिशियल नोटिस में ये बात साफ साफ लिखी है कि वो दोनों एग्जाम को मर्ज कर रही है। जब एग्जाम को मर्ज कर रही है तो उसका जो रिजल्ट है वो भी क्या होगा, मर्ज होगा, और वो छह परसेंट की बजाय जो रिजल्ट है वो कितना दिया जाएगा, बारह परसेंट। तो गाइज आप सभी स्टूडेंट्स के लिए ये क्या है, गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि आप इस लास्ट के टू मंथ्स में पूरे पूरा अपना हंड्रेड परसेंट दे के अपने एग्जाम की तैयारी करो, हमारे साथ जुड़ो और अपने इस बैच को जो कि ट्वेंटी थर्ड अगस्त से स्टार्ट हो रहा है, इस बैच में अपने आप को एनरोल करो। क्योंकि गाइस इतनी गारंटी मैं आपको दे देती हूँ कि अगर आप हमारे इस बैच में जो भी आपको पढ़ाया जाएगा, आपके जो कॉन्सेप्ट्स क्लियर करवाए जाएंगे, आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करवाए जाएंगे, आपको मॉक टेस्ट करवाए जाएंगे, आपको एमसीक्यू करवाए जाएंगे, इतना कंटेंट आपको दिया जाएगा। तो अगर आप हमारी क्लास से पढ़कर इस एग्जाम को क्या है डेफिनेटली क्रैक कर सकते हो, क्योंकि अगर आप हमारी क्लास से पढ़ते हो तो आपको कहीं और से कुछ भी पढ़ने की नीड नहीं है, क्योंकि हमारा जो कंटेंट है, हमारी जो कॉन्सेप्ट्स की अंडरस्टैंडिंग है वो अपने आप में इतनी सफिशिएंट है कि आप फर्स्ट अटेम्प्ट में ही क्या है एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हो। तो गाइज अगर आपको ये मेरी वीडियो, अ, सुन रही है, अगर आपको ऑडियो वीडियो, अ, आपको आ रही है तो गाइज प्लीज थम्स अप दे के आप क्या है अपना कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए कि आपको हाँ ऑडियो और विजुअल बिल्कुल एकदम क्लियर है। And please keep like the video and keep share the video guys please. तो गाइज क्या है, अब की बार का जो हमारा नेट का एग्जाम है वो बहुत ही स्पेशल होने वाला है, क्योंकि इस एग्जाम में 12% रिजल्ट आएगा और 12% रिजल्ट आएगा तो जो भी UGC NET के एस्पिरेंट्स है जो इसी अटेम्प्ट में अपने एग्जाम को क्वालिफाई करना चाहते हैं तो वो इसको, इस बैच को डेफिनेटली परचेज करो, जो कि आपका 23 अगस्त से स्टार्ट हो रहा है। 23 अगस्त से पेपर 1 के लिए भी और पेपर 2 के लिए, दोनों के लिए हमारे जो बैचेस है वो स्टार्ट हो रहे हैं। और गाइज इतनी इन दोनों बैचेस के जो प्राइसेस है वो बहुत ही नॉमिनल से रखे गए हैं। अगर आप बड़े शहरों में जाते हो, चंडीगढ़, दिल्ली, कहीं पर अगर आप जाके क्या करते हो अपने एग्जाम के लिए कोचिंग लेते हो, पेपर 1 के लिए चाहे पेपर 2 ले, 20, 30, 40,000 से कम आपको कहीं भी कोचिंग फीस से कम नहीं मिलेगी। लेकिन टीचर्स अड्डा अपने स्टूडेंट्स के लिए ये सारी कोचिंग सिर्फ और सिर्फ 2000 रुपीज, ओनली रुपीज 2000, सिर्फ 2000 रुपए में आपके लिए क्या है पेपर 1 की कोचिंग लेकर आ रहा है, राइट। और अगर आप पेपर 1 और पेपर 2 दोनों के लिए परचेज कर रहे हो तो अराउंड ओनली 3500, ओनली रुपीज 3500, साढ़े तीन हजार। गाइस 2000 रुपए की तो अगर हम फ्रेंड सर्कल में आपस में भी पार्टी करें, इतनी तो हम पार्टी करने में ही उड़ा देते हैं 2000 रुपए। आज के टाइम में कोई ज्यादा अमाउंट नहीं है। तो गाइस सिर्फ 2000 रुपए में आपको क्या है अपने घर बैठे इतना कंटेंट मिल रहा है पढ़ने को, लाइव क्लासेस आपको मिलेंगे, रिकॉर्डेड क्लासेस आपको मिलेंगे, प्लस इसकी जो वैलिडिटी है वो भी 2 एग्जाम तक रहेगी। और वैसे तो आपका इसी बार में फर्स्ट अटेम्प्ट में अगर आप अपना 100% देते हो तो आपका जो एग्जाम है वो फर्स्ट अटेम्प्ट में ही क्लियर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अब की बार जो रिजल्ट है वो एनटीए को 12% देना होगा। तो गाइज अपने आप को प्लीज इस बैच में एनरोल कीजिए, जो भी आपके फ्रेंड सर्कल है उनके साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी पता चल सके कि अब की बार का जो नेट का एग्जाम है वो इतना स्पेशल क्यों है। और गाइज जब आप कोड को परचेज करोगे, जब आप बैच को परचेज करोगे, तो अगर आप इस कोड को यूज करते हो वाई थ्री थ्री सेवन, अगर आप इस कोड को यूज करते हो तो आपको 77% की डिस्काउंट मिलेगी। जी हाँ गाइस, 77% डिस्काउंट कहीं पर भी नहीं मिलेगा। इतनी ह्यूज अमाउंट सिर्फ टीचर्स अड्डा ही आपको दे सकता है अगर आप इस कोड को यूज करते हुए बैच को परचेज करते हो। एंड गाइस प्लीज डेफिनेटली अगर आपको, आप अपने UGC NET के एग्जाम के लिए बिल्कुल सीरियस हो कि हाँ मुझे इसी अटेम्प्ट में अपने एग्जाम को क्वालिफाई करना है, तो इस बैच को डेफिनेटली बिल्कुल आंख बंद करके परचेज कर लीजिए, क्योंकि दो हज़ार रुपये कोई ज़्यादा बड़ी अमाउंट नहीं है। दो हज़ार रुपये की तो हम आराम से अपने फ्रेंड सर्कल में बैठ के पार्टियां कर लेते हैं, इतने में तो हम अपनी पार्टीज कर लेते हैं। तो दो हज़ार रुपये में तो आपको क्या है पूरा अगर आपका नेट क्वालिफाई हो जाता है, आपका जेआरएफ क्वालिफाई हो जाता है, तो आप कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी में पढ़ा के पचास हजार रुपये पर मंथ की सिर्फ दो हजार रुपये की इन्वेस्टमेंट करके, आप सभी स्टूडेंट्स तो क्या है कॉमर्स के स्टूडेंट हो, तो आप इसमें क्या है कॉस्ट दे सकते हो कि आपको क्या है सिर्फ दो हजार रुपए की इन्वेस्टमेंट करी है और जो आपको रिटर्न है वो पचास हजार रुपए। क्योंकि अगर आप कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी में जाकर पढ़ाते हो तो भी अगर गवर्नमेंट कॉलेजेस की, हरियाणा के गवर्नमेंट कॉलेजेस की अगर मैं बात करूं तो हरियाणा के गवर्नमेंट कॉलेजेस में आप नेट क्वालिफाई करते ही 57,700 आपको मिलते हैं पर मंथ। मतलब अगर आप हरियाणा में हैं, हरियाणा के किसी भी गवर्नमेंट कॉलेज में अगर आप पढ़ाने के लिए, अगर आप कंट्रेक्चुअल बेस पर भी जाते हैं तो 57,700 पर मंथ आपको क्या है इन हैंड मिलते हैं। और अगर आप जेआरएफ क्वालिफाई करके पीएचडी में एडमिशन लेते हैं तो भी गाइज आपको क्या है पैंतीस हजार रुपए पर मंथ, पैंतीस हजार रुपए पर मंथ, यानी कि सिर्फ दो हजार रुपए की इन्वेस्टमेंट करके आपको इतना बड़ा फायदा मिल रहा है। सत्तावन हजार सात सौ रुपए या फिर पैंतीस हजार रुपए, आपके पास दो ऑप्शन है। आप अपने UGC NET के एग्जाम को क्वालिफाई करके अगर आप कॉलेजेस में या यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हो तो आपको सत्तावन हजार सात सौ रुपए पर मंथ क्या है इन हैंड मिलेंगे, सिर्फ क्या दो हजार रुपए की इन्वेस्टमेंट करके। और अगर गाइज आप क्या है पीएचडी में एडमिशन लेते हो जेआरएफ क्वालिफाई करके तो हर महीने आपको पैंतीस हजार रुपए मिलेंगे। तो गाइस इट्स नॉट, ये कोई इतनी बड़ी वो नहीं है कोई, ये मतलब इस डील में आपको क्या है बिल्कुल फायदा ही फायदा होने वाला, लॉस आपका कहीं भी नहीं है। तो गाइस फटाफट बैच को आज ही एनरोल कर लीजिए, क्योंकि टीचर्स अड्डा आप सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही नॉमिनल अमाउंट पे, जो बिल्कुल हमारी कॉस्ट है सिर्फ उस कॉस्ट पर आपको क्या कॉस्ट भी क्या है, कॉस्ट भी हमें इसमें पूरी नहीं है, सिर्फ दो हजार रुपए में आपके लिए इतना कंटेंट आपको प्रोवाइड किया जाए, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको करवाए जाएंगे, एमसीक्यूज आपको करवाए जाएंगे जिस तरह के एग्जाम में पूछे जाते हैं, मॉक टेस्ट आपको गाइस करवाए जाएंगे, प्लस जितनी भी कॉन्सेप्ट्स हैं वो सारी की सारी कॉन्सेप्ट्स आपको करवाए जाएंगे। और गाइस सबसे मेन बेनिफिट कि अगर बाय चांस आपका एग्जाम नहीं भी होता है क्वालिफाई किसी भी रीजन की वजह से, तो इस बैच की जो वैलिडिटी है वो दो एग्जाम्स तक है। तो अगर इस बैच में नहीं हुई तो नेक्स्ट एग्जाम, तो नेक्स्ट एग्जाम तक भी क्या है आपको वीडियो लेक्चर्स, हर एक कंटेंट, हर एक चीज आपको बिल्कुल फ्री में मिलेंगी, सिर्फ दो हजार रुपए की ही पेमेंट करके, ठीक है। एंड थर्ड थिंग क्या है गाइज, <clears throat> थर्ड थिंग क्या है, हेलो जी, hello Darshan Kumar, good evening Afreen, बहुत बढ़िया, कैसे हो आप सब? आफरीन आपने बैच परचेज किया? Darshan Kumar ji please batch purchase कीजिए if you are interested in, अगर अगर आपको इसी बार क्या है अपने UGC NET के एग्जाम को क्वालिफाई करना है तो गाइज प्लीज बैच को परचेज कीजिए, क्योंकि जितना जल्दी आप बैच को परचेज करोगे जितना ज-, उतना ही जल्दी आप अपनी सक्सेस के करीब होगे, उतनी ज्यादा जल्दी आप अपनी मंजिल को पालोगे, राइट गाइज। और अब की बार का जो एग्जाम है वो बहुत ही स्पेशल होने वाला है। वो क्यों होने वाला है वो मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, अब फिर बता देती हूँ, क्योंकि जो कुछ स्टूडेंट्स है वो हमारे साथ अब जुड़ रहे हैं। तो स्टूडेंट्स जो हमारा एग्जाम है अब की बार, उस एग्जाम में क्या है हमारा 12% रिजल्ट जाने वाला, तो इस वजह से जो ये एग्जाम है वो क्या है हमारा बहुत ही स्पेशल होने वाला है। तो गाइस फटाफट अपने आप को बैच में एनरोल कीजिए और अपनी जो सक्सेस है, अपना जो ड्रीम है स्कूल्स कॉलेज स्कूल सॉरी कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी में पढ़ाने का आपका जो ड्रीम है उसको आप जिए, बिल्कुल लाइव जिए। नेक्स्ट टाइम जहां पर आज मैं खड़ी होकर आपको पढ़ा रही हूँ, हो सकता है कि नेक्स्ट टाइम में आप नेट क्वालिफाई करके आप ही यहाँ पर पढ़ा रहे हो और आपको पूरे इंडिया में लाइव वीडियोस आपकी जा रही हो। तो गाइस सिर्फ 2000 रुपए की इन्वेस्टमेंट है, 2000 कोई ज्यादा बड़ी अमाउंट नहीं है। आफरीन जल्दी परचेज कर लीजिए क्योंकि लिमिटेड सीट्स और अर्ली बर्ड्स के लिए क्या है 77% का डिस्काउंट है। जितना आप डिले करोगे हो सकता है अगर हमारी सीट्स कंप्लीट हो गई तो आपको इतना डिस्काउंट नहीं मिल पाएगा। तो गाइज इसमें सोचने वाली बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि आपकी एग्जाम की डेट्स अनाउंस हो चुकी है, ऑफिशियली अनाउंस हो चुकी है। अब आपके पास बहुत ही लिमिटेड सा टाइम है और आपको इस लिमिटेड टाइम पीरियड में ही देखो गाइज आप सबको पता है कि UGC NET जो पेपर 1 है उसका सिलेबस उसमें क्या है 10 यूनिट है, 10 डिफरेंट डिफरेंट यूनिट्स है, उसका सिलेबस भी बहुत वाइड। और जो पेपर 2 है हमारा कॉमर्स उसमें भी हमारी 10 यूनिट और हर 10 यूनिट में अपने आप में बहुत अपने आप में क्या है बहुत वाइड यूनिट है। कई यूनिट्स में तो हमारे क्या दो दो सब्जेक्ट्स को मर्ज किया हुआ है, जैसे कि बिजनेस इकोनॉमिक्स है, बिजनेस एनवायरनमेंट है, इंटरनेशनल बिजनेस एनवायरनमेंट है, मैनेजमेंट है, एचआरएम है, राइट। इस तरह की जो यूनिट्स है उसमें क्या है दो दो यूनिट्स को क्लब करके बनाया गया, तो सिलेबस क्या है बहुत ज्यादा वाइड और इतने सारे सिलेबस को आपको सिर्फ 2 महीने में ही क्या है कवर करना है। तो गाइज लेट मत कीजिए, फटाफट बैच को परचेज कर लीजिए और इस कोड को यूज करते हुए आप बैच को परचेज करो तो आपको मैक्सिमम टू मैक्सिमम 77% की डिस्काउंट मिल जाएगी। तो गाइज ये तो बात हुई हमारी बैच को लेकर और एग्जाम को लेकर। अब हम बात करते हैं अपने Financial Management से रिलेटेड जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आपको एग्जाम में आने वाले क्वेश्चंस का पैटर्न पता चलता है कि एग्जाम में किस तरीके से जो क्वेश्चंस है वो पूछे जाते हैं, ताकि आप उसी के अकॉर्डिंग अपनी तैयारी कर सको। तो गाइज फटाफट आइए लाइव जुड़, जुड़िए हमारे साथ and please guys like the video and please share the video, ताकि हम अपना जो सेशन है उसको फटाफट स्टार्ट करते हैं। तो गाइज ये है जी आपका फर्स्ट क्वेश्चन।
जस्ट अ मिनट, मैं इसको क्लियर कर दूं आपको ताकि जो क्वेश्चन है वो अच्छे से विजिबल हो जाए। हाँ जी गाइस, हाँ जी हाँ जी, हिंदी में भी रहेगा और इंग्लिश में भी रहेगा, क्योंकि हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा, तो उसको तो हम छोड़ ही नहीं सकते, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका जो मीडियम है वो हिंदी है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि हम सिर्फ आपको इंग्लिश में ही पढ़ाएंगे। इंग्लिश तो सिर्फ क्या है कि हमें कंपटीशन में रहने के लिए इंग्लिश का यूज करना पड़ता है, क्योंकि आज के टाइम में इंडिया के अंदर स्पेशली क्या है, इंग्लिश को क्या है एक आपका एक जज, मतलब इंग्लिश लैंग्वेज आपको कितनी आती है कितनी नहीं आती है, इससे आपको क्या है जज किया जाता है कि आपका लेवल क्या है। लेकिन जो हर स्टूडेंट है वो क्या है हिंदी में ही पढ़ना चाहता है, तो आप सभी स्टूडेंट्स के लिए हिंदी में भी और इंग्लिश दोनों बाइलिंगुअल रहेगा। ये नहीं है कि हम आपको इंग्लिश में, बल्कि आपको जो सारी की सारी कॉन्सेप्ट है वो हिंदी में ही समझाई जाएंगी। जो आपको कंटेंट दिया जाएगा वो आपको हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों में, क्योंकि ना तो हम प्योर हिंदी जो पूरा का पूरा प्योर हिंदी में पढ़ सकते हैं, ना ही हम प्रॉपर पूरा इंग्लिश में कर सकते हैं। तो हम हिंदी और इंग्लिश दोनों का मिक्स, क्योंकि कुछ वर्ड्स होते हैं हमारे हिंदी में जिसको हम क्या है इजीली प्रोनाउंसिएट नहीं कर सकते, तो उसके लिए क्या है हमें इंग्लिश का यूज भी करना पड़ता है। मतलब हमें हिंदी की भी जरूरत है और इंग्लिश की भी। तो आपका जो एग्जाम है, जो आपका कंटेंट है वो आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही रहेगा। जी बिल्कुल, हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही रहेगा। तो बिना हेजिटेशन के, बिना किसी आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन, आप बैच को परचेज कर लीजिए, क्योंकि यहाँ से अगर आप पढ़ोगे तो आपको कहीं और से कोई भी कंटेंट पढ़ने की नीड नहीं है, ना आपको कोई अलग से प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने की नीड है, ना आपको अलग से एमसीक्यूज करने की नीड है, और ना ही आपको कोई अलग से बुक पढ़ने की नीड है, क्योंकि हम आपको जो कंटेंट प्रोवाइड करेंगे उसी कंटेंट को पढ़कर बस आपकी एक चीज की हमें रिक्वायरमेंट है कि आपको अपना पूरा हंड्रेड परसेंट देना पड़ेगा, आपको बिल्कुल सीरियस होना पड़ेगा कि हाँ मेरे को इस बार में ही क्या है एग्जाम को क्वालिफाई करना है। क्योंकि गाइज आप अगर अपना पूरा हंड्रेड परसेंट देकर एग्जाम को इसी बार क्वालिफाई कर लोगे तो डेफिनेटली आपका एग्जाम क्वालिफाई होगा। लेकिन अगर आप अपना पूरा हंड्रेड परसेंट नहीं देते हो, फोर्टी परसेंट देते हो, फिफ्टी परसेंट देते हो, मतलब कुछ कुछ देते हो, कंप्लीटली नहीं पढ़ते, जितना टाइम आपको पढ़ना चाहिए उतना आप नहीं पढ़ते, जितना आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करनी चाहिए उतना अगर आप नहीं करते हो, तो गाइज ये बात मुझसे लिखवा लो, आपके अटेम्प्ट्स लगेंगे। क्योंकि जो ugc NTA NET है वो अब आपकी कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग के रिगार्डिंग इसमें क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। पहले जब ugc और सीबीएसई कंडक्ट करता था उस टाइम पे हमारे जो एग्जाम से क्वेश्चंस रहते थे उनका एक अलग पैटर्न था। वहां पर आप सिर्फ कीवर्ड्स को यूज करके मैचिंग के क्वेश्चंस आते थे। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बिल्कुल लाइव, मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, और क्या है मैचिंग के जो क्वेश्चंस है वो पहले भी आते थे, वो अब भी आते हैं। पहले के जो मैचिंग के क्वेश्चंस होते थे उसमें क्या होता था कि अगर आपकी एक, क्योंकि उस वहां पर होती थी हमारी चार कॉन्सेप्ट कि चार, एक लिस्ट वन है एक लिस्ट टू है, लिस्ट वन को लिस्ट टू के साथ मैच करना है, लिस्ट वन में आपकी चार आइटम्स दी है, तो अगर आपकी एक आइटम भी दूसरे के साथ मैच कर गई तो आपका पूरा आंसर वहीं पर क्रैक हो जाता था। लेकिन अब जो एनटीए आपके एनटीए के टाइम पे जो हमारे एग्जाम में मैचिंग के क्वेश्चन आते हैं वहां पर आपको चारों आइटम को चारों के साथ अलग अलग मैच करना पड़ता है। ये नहीं है कि आप सिर्फ एक ही आइटम को मैच करके आपका आंसर हो जाएगा, जी नहीं, आपको चारों ऑप्शंस, चारों आइटम्स को सभी के साथ क्या करना पड़ता है, मैंने मैच करना पड़ता है। तो गाइज आप यहीं से आइडिया लगा सकते हैं कि जो एनटीए है उसने एग्जाम के पैटर्न को क्या कर दिया, थोड़ा डिफिकल्ट कर दिया है, बहुत ही हाई लेवल का कर दिया। पहले जो क्वेश्चन है वो बहुत ही सिंपल तरीके से पूछे जाते थे, लेकिन अब जो क्वेश्चंस का एग्जाम का पैटर्न है वो थोड़ा हाई लेवल का कर दिया गया है। तो गाइस इसीलिए आपकी कॉन्सेप्ट की अंडरस्टैंडिंग, आपकी कॉन्सेप्ट की नॉलेज, आपकी बेसिक नॉलेज, आपकी फंडामेंटल नॉलेज क्या है, क्या कितनी है किसी सब्जेक्ट को लेकर, किसी टॉपिक को लेकर, वो आपकी क्या है इस क्वेश्चन पेपर में जज की जाती है। आपकी मेनली आपकी जो नॉलेज है वो इसमें जज की जाती है। ये नहीं जज किया जाता कि आपको कितना आता है कि आप कितना नहीं, आपके जो आपका जो ज्ञान है, आपकी जो नॉलेज है किसी पर्टिकुलर टॉपिक के रिगार्डिंग, क्योंकि इसमें आपको कॉन्सेप्ट की क्या है डीप अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। अगर आपको डीप अंडरस्टैंडिंग है तो आप क्वेश्चन को डेफिनेटली क्रैक कर लोगे, और क्वेश्चंस अगर आपके क्रैक हो जाएंगे तो आपका UGC NET का जो जेआरएफ है वो भी क्या है क्रैक हो जाएगा। तो गाइज फटाफट बैच को एनरोल कीजिए। ट्वेंटी थर्ड अगस्त जो हमारा कमिंग मंडे, तब से हमारा जो बैच है वो स्टार्ट हो रहा है, और वाई थ्री थ्री सेवन कोड को आपको यूज करना है। इस कोड को अगर आप यूज करोगे तो सेवेंटी सेवन परसेंट के आपको डिस्काउंट मिलेगी। गाइस कोई भी चैनल आपको इतनी ह्यूज डिस्काउंट नहीं देता है, तो इट्स अ गोल्डन अपॉर्चुनिटी। मैं बार बार आपको कह रही हूँ इट्स अ गोल्डन अपॉर्चुनिटी, क्योंकि टीचर्स अड्डा शुरू से ही अपने स्टूडेंट्स के लिए कुछ ना कुछ करता आया है। तो टीचर्स अड्डा क्या है आप लोग के लिए ये क्यों लेकर आए, क्योंकि बहुत सारे हमारी जो रिसर्च टीम है उसने ये रिसर्च किया कि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो UGC NET को क्वालिफाई करना चाहते हैं, लेकिन उनके पास इतने रिसोर्सेज नहीं है फाइनेंशियल वे में, या फिर उनकी बड़े शहरों तक रीच नहीं है, क्योंकि टीचिंग में मोस्टली क्या है हमारे गर्ल्स जो रहती है वो गर्ल्स फैकल्टी क्या है वो ज़्यादा रहती है, तो बॉयज़ तो क्या है फिर भी क्या है एक सिटी से निकल के दूसरे शहर में जा सकते हैं, लेकिन जो पेरेंट्स है वो गर्ल्स को इतना एक सिटी से दूसरे सिटी में नहीं भेजते। और जो ये एग्जाम है उसमें जो एग्जाम है इसमें मोस्टली मतलब ज़्यादातर, मैं ये नहीं कह रही कि लड़के कम देते हैं, ऐसा नहीं है, लड़के भी देते हैं, लेकिन लड़कों के कंपैरेटिवली लड़कियां ज़्यादा देती हैं और वो एक शहर को छोड़ के दूसरे शहर में उनके ऊपर थोड़ी रेस्ट्रिक्शंस होती है कि वो अकेले कैसे रहेंगे, इस तरह की बहुत सारी हर एक हर एक मतलब हर किसी के साथ नहीं है, लेकिन मोस्टली ये चीज़ देखी जाती है। तो गाइस आप सभी स्टूडेंट्स के लिए ही क्या है इस बैच को लॉन्च किया जा रहा है और बिल्कुल बहुत ही कम अमाउंट पे, ताकि हर स्टूडेंट तक जो UGC NET के लिए तैयारी करे, बिल्कुल जो रूरल एरिया से जहां पर जो बड़े शहरों तक जिनकी रीच नहीं है, जिनके पास फाइनेंशियल रिसोर्सेज क्या है लिमिटेड हैं, उन्हीं के लिए गाइज ये जो बैच है वो डिजाइन किया गया है। और आप 77% डिस्काउंट भी आप सभी को तभी दे रहे हैं ताकि आप अपने ड्रीम्स को पूरा कर सको, हम आपको एजुकेटर बना सकें। तो गाइज आइए फटाफट स्टार्ट करते हैं अपना आज का सेशन। आज के सेशन में हमारे जो फर्स्ट क्वेश्चन है ये मैच द फॉलोइंग। इसमें क्या करना आपको, लिस्ट वन और लिस्ट टू आपको दे रखी है। Matching approach, structural ratios, ordering quantity और बोनस शेयर। लिस्ट टू में आपके गिवन है dividend policy, inventory management, financing working capital and capital structure. तो आपको इसको लिस्ट वन को लिस्ट टू के साथ क्या करना है, मैच करना है। तो गाइज जो हमारी मैचिंग अप्रोच है वो होती है जी हमारी वर्किंग कैपिटल। वर्किंग कैपिटल में हमारी तीन कॉन्सेप्ट है, उन्हीं में से एक कॉन्सेप्ट है हमारी मैचिंग अप्रोच। तो एक आएगा जी आपका third structural ratios. Structural ratios हमारी आती है जी कैपिटल स्ट्रक्चर में। किसमें आती है हमारी कैपिटल स्ट्रक्चर में। ऑर्डरिंग क्वांटिटी, ऑर्डरिंग क्वांटिटी हमारी रिलेटेड है जी इन्वेंटरी मैनेजमेंट। इन्वेंटरी मैनेजमेंट का मतलब होता है स्टॉक मैनेजमेंट। उसके बाद है जी बोनस शेयर। बोनस शेयर होते हैं जी आपका डिविडेंड पॉलिसी में। तो गाइस राइट आंसर है आपका third is the right answer, third is the right answer. Next question है जी आपका positive NPV in project appraised by a firm may not occur on account of, की जो हमारा पॉजिटिव एक फर्म द्वारा मूल्यांकित परियोजना में सकारात्मक एनपीवी का खाता नहीं हो सकता है। किस पर नहीं हो सकता है? Economies of scale, market reach, product differentiation और इंटेंजिबल बेनिफिट्स। बताओ स्टूडेंट्स, हरी अप।
आफरीन फटाफट आंसर कीजिए, क्या आंसर रहेगा? पॉजिटिव जो एनपीवी है वो हमारी इनमें से किस पर नहीं हो सकती? तो पॉजिटिव एनपीवी हमारी इनटेंजिबल बेनिफिट्स के केस में नहीं हो सकती है। इनटेंजिबल बेनिफिट्स कौन से होते हैं? वो बेनिफिट जिनको हम ना देख सकते और ना ही छू सकते, सिर्फ क्या है, फील कर सकते हैं। वहां पर हमारी जो पॉजिटिव एनपीवी है किसी भी प्रोजेक्ट की, वो एक फॉर्म की इनटेंजिबल बेनिफिट्स पर नहीं हो सकती है। नेक्स्ट है आपका, in case the projects are divisible under capital rationing and appropriate project appraisal method is, कि कैपिटल राशनिंग के बेस पर अगर हम किसी प्रोजेक्ट को क्या करते हैं, क्या करते हैं, हम किसी प्रोजेक्ट को डिवाइड करते हैं। यदि परियोजनाएं पूंजी राशनिंग के तहत विभाज्य हैं तो एक उपयुक्त परियोजना मूल्यांकन पद्धति है। यानी कि कैपिटल राशनिंग के अंडर अगर हम किसी प्रोजेक्ट को क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, तो कौन सा मेथड आपका सबसे सही रहेगा? Net present value method, profitability index method, internal rate of return method और पे बैक पीरियड मेथड। बताओ स्टूडेंट्स, आफरीन फटाफट आंसर कीजिए। बाकी स्टूडेंट्स जो भी कनेक्टेड हैं फटाफट आंसर कीजिए गाइस, क्योंकि यहाँ पर मेरे क्वेश्चंस, मैं खुद ही क्वेश्चन बताऊं और खुद ही आंसर बताऊं, उतना सफिशिएंट नहीं है। अगर आपको भी अपना एग्जाम क्वालिफाई करना है तो आपको भी कमेंट करके बताना होगा। आप चाहे सही आंसर दो या गलत दो, ये मैटर नहीं करता है, मैटर करता है आपका आंसर करना। गाइस प्लीज फटाफट आंसर कीजिए। आप बस आंसर कीजिए, वो गलत है सही है ये आपका सोचना नहीं है। आपका कर्म क्या है, सिर्फ और सिर्फ आंसर करना। कर्म करो, सिर्फ अपना कर्म करो, रिजल्ट मत देखो कि रिजल्ट क्या है आपका, कि आप सही दे रहे हो या गलत, क्योंकि अगर आप करोगे तो डेफिनेटली आपका जो रिजल्ट है वो भी पॉजिटिव ही आएगा। तो कर्म करना इंपॉर्टेंट है, कर्म करोगे तो आपको रिजल्ट भी मिलेगा, लेकिन अगर आप कर्म ही नहीं करोगे तो रिजल्ट कहाँ से मिलेगा? अगर मतलब आप आंसर ही नहीं दोगे तो सही है या गलत है वो तो बाद की बात है ना। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, आंसर करना। तो गाइस जो भी स्टूडेंट्स कनेक्टेड है फटाफट आंसर कीजिए, क्या आंसर रहेगा कि अगर हम कैपिटल राशनिंग के बेस पर किसी प्रोजेक्ट को डिवाइड करते हैं तो वहां पर सबसे अप्रोप्रिएट मेथड होगा जी आपका प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स मेथड। कौन सा मेथड रहेगा आपका? Profitability index. नेक्स्ट है permanent working capital is generally finance through. जो हमारी permanent working capital, permanent working capital कौन सी होती है?
ये हमारी जो हमें थ्रू आउट द ईयर जिसकी हमें क्या है नीड रहती है, जिसकी हमें क्या है through out the year need रहती है, मतलब जो इतना मतलब वर्किंग कैपिटल का इतना अमाउंट तो आपको हर साल चाहिए ही चाहिए, मतलब पूरा साल इतना वर्किंग कैपिटल तो आपको चाहिए, क्योंकि वर्किंग कैपिटल पूरे साल आपके इतने खर्चे तो होते रहते हैं, वो होती है आपकी वर्किंग कैपिटल। एक होती है हमारी फ्लक्चुएटिंग, ये है हमारी फ्लक्चुएटिंग, यानी कि अगर ऑर्गेनाइजेशन में कुछ नया हो रहा है, कोई भी इवेंट्स हो रहे हैं, तो उसकी क्या है, कभी हमें ज्यादा नीड है, कभी हमें कम नीड है, कभी ज्यादा है कभी नीड है, कभी कम है कभी ज्यादा, वो होती है हमारी फ्लक्चुएटिंग वर्किंग कैपिटल। और एक होती है हमारी परमानेंट, परमानेंट वर्किंग कैपिटल, वो जिसकी हमें थ्रू आउट द ईयर क्या है इक्वल की इतनी अमाउंट तो इतने खर्चे तो हमारे होने ही होने हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं किसी भी कॉलेज में किसी भी स्कूल में जो टीचर्स हैं उनकी सैलरी क्या है हमें देनी ही देनी है, ठीक है, कि हमें हर साल क्या है 10 लाख रुपए या 5 लाख रुपए क्या है टीचर्स को सैलरी, मतलब हमारे पास 5 लाख रुपए तो हर हर टाइम अवेलेबल हर महीने होने ही चाहिए। वो है जी आपकी परमानेंट वर्किंग कैपिटल की, जिसकी रिक्वायरमेंट आपको थ्रू आउट द ईयर इतने खर्चे तो आपके भाई होंगे ही होंगे। अगर आप बिजनेस में हैं तो आपको इतने खर्चे तो करने ही पड़ेंगे, वो होती है जी आपकी परमानेंट वर्किंग कैपिटल। तो परमानेंट वर्किंग कैपिटल को हमेशा लॉन्ग टर्म कैपिटल फंड से क्या करना चाहिए, फाइनेंस, क्योंकि ये क्योंकि परमानेंट वर्किंग कैपिटल क्या है जिसकी हमें पूरा साल इतना तो अमाउंट हमें चाहिए, तो उसको अगर हम लॉन्ग टर्म कैपिटल फंड से फाइनेंस करेंगे तो वो हमारे लिए क्या है ज्यादा बेटर रहेगा। नेक्स्ट है जी आपका the appropriate ratio for indicating liquidity crisis. Liquidity crisis को डिफाइन करने के लिए अप्रोप्रिएट रेशो आपकी कौन सी है? Operating ratio, sales turnover ratio, current ratio और एसिड टेस्ट रेशो। बताओ स्टूडेंट्स, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, हरी अप।
लिक्विडिटी क्राइसिस को बताने के लिए सबसे अप्रोप्रिएट रेशो कौन सी है? तो सबसे अप्रोप्रिएट रेशो है जी आपकी acid test ratio. Acid test ratio, acid test ratio liquidity crisis, क्योंकि जो लिक्विडिटी का मतलब कहता है जिसको हम एसिड टेस्ट रेशो क्या है, जिसको हम बहुत ज्यादा जल्दी क्या है कैश में कन्वर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट है जी again matching the list, list one को लिस्ट टू के साथ मैच करना है। Dividend capitalisation approach, dividend capitalisation approach दी थी जी आपकी गॉर्डन ने। वो क्या करता है कि जो डिविडेंड है उसको क्या कर देना चाहिए, हमें कैपिटलाइज करना दे, कर देना चाहिए। तो वो अप्रोच दी थी जी आपकी गॉर्डन मॉडल। किसने बोला था ऐसा? गॉर्डन ने। Dividend policy has a bearing on the share valuation, कि जो हमारा डिविडेंड पॉलिसी है उसका हमारी शेयर की वैल्यूएशन के ऊपर क्या है इफेक्ट पड़ता है। तो ये दिया था जी आपका वॉल्टर ने, राइट right? उसके बाद है stock market places more weight on dividends than on retained earning. ये हमारा कौन कह रहा है? ऐसा कहा गया है जी हमारा ट्रेडिशनल मॉडल में। And dividend pay out ratio is irrelevant to the value of the firm, कि डिविडेंड जो पे आउट रेशियो है वो फर्म के लिए क्या है टोटली इररेलेवेंट है, चाहे आप डिविडेंड पे करो या ना पे करो, आपकी वैल्यू ऑफ द फर्म के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। ये हमारी अप्रोच दी थी जी एम एम मॉडल ने, मोदिग्लिआनी एंड मिलर अप्रोच। तो राइट आंसर है जी आपका first, A is the right answer. Venture capital financing at starting stage is generally not done through, किस बिल्कुल स्टार्टिंग में जब हम वेंचर कैपिटल फाइनेंस करते हैं तो वो कहां से हमें नहीं करनी चाहिए। तो वेंचर कैपिटल जो है वो आपको नहीं करनी चाहिए debt instrument, deep discount bond, equity share और कंडीशनल लोन। बताओ स्टूडेंट्स, हरी अप, फटाफट आंसर करके कमेंट करके आंसर कीजिए guys, hurry up guys, please hurry up, comment कीजिए एंड द टाइम्स अप। तो वेंचर कैपिटल जो फाइनेंसिंग है बिल्कुल स्टार्टिंग स्टेज में हमें डीप डिस्काउंट बॉन्ड्स से नहीं करनी चाहिए। Again match the list one with the list two. Lessor transfer all risk and rewards of an asset to the lessee. कि एक जो ये हमारा है लीज फाइनेंसिंग से रिलेटेड है, राइट right? इसमें क्या कहा गया कि जो लेसर है वो सारा रिस्क और सारे रिवार्ड एसेट से रिलेटेड जितने भी रिस्क और जितने भी रिवार्ड्स है वो किसको ट्रांसफर कर देता है, लेसी को ट्रांसफर कर देता है। तो ऐसा किस लीज में किया जाता है? ऐसा किया जाता है जी आपका फाइनेंस लीज में। किसमें किया जाता है आपका? फाइनेंस लीज में। उसके बाद है जी second, lessor transfer the assets to the lessee but bear the cost of maintenance. कि लेसर लेसी को एसेट तो ट्रांसफर कर देता है, लेकिन जो कॉस्ट ऑफ मेंटेनेंस है वो खुद बियर करता है। तो ऐसा होता है जी आपका ऑपरेटिंग लीवरेज में। किसमें होता है आपका, यानी कि जिसमें सारे के सारे रिस्क और रिवार्ड आपके लेसी को ट्रांसफर कर दिए जाए उसे हम कहते हैं फाइनेंस लीज। लेकिन जिसमें जो कॉस्ट है मेंटेनेंस की, एसेट की को मेंटेन करने की जो कॉस्ट है वो कौन बियर करेगा जी, लेसर ही बियर करेगा, लेसी बियर नहीं करेगा। तो ऐसा होता है हमारा ऑपरेटिंग लीवरेज में, ठीक है जी। तो उसके बाद है owner of the asset sells it to the lessor who in turn lease it back to the owner. यानी कि जब एक ओनर किसी एसेट को लेसर को ही सेल कर देता है फिर बाद में लेसी उसको वापस सेल कर देता, तो उसे हम कहते हैं जी इनडायरेक्ट लीज, उसे हम कहते हैं indirect lease. And that are lessor owns और acquire the asset that are leased to a given lessee, वो होता है जी हमारा डायरेक्ट लीज। तो राइट आंसर है जी आपका third, C is the right answer, C is the right answer. बिल्कुल जी बिल्कुल, बहुत बढ़िया आफरीन, बिल्कुल सही आंसर है आपका। नेक्स्ट है full details for the issue of ADR by a company must be furnished within 30 days from the date of its closure. किसी कंपनी द्वारा एडीआर जारी करने के लिए पूर्ण विवरण इसके बंद होने की तारीख से 30 दिनों के भीतर प्रस्तुत किया जाना है। किसके पास प्रस्तुत किया जाना चाहिए? तो गाइज ये प्रस्तुत किया जाना चाहिए आपका आरबीआई के पास। एडीआर से रिलेटेड जो भी हमारी इंफॉर्मेशन है कंपनी को, वो उसके 30 डेज जो, जो उसकी डेट है, जब उस डेट को वो मतलब उसकी जो लास्ट डेट है उस लास्ट डेट से 30 डेज के अंदर अंदर सारी जो डिटेल्स है वो हमारी आरबीआई के पास पहुँच जानी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है the degree to which the returns of two securities change together is reflected by. जिस हद तक दो प्रतिभूतियों के प्रतिफल एक साथ बदलते हैं, दो प्रतिभूतियों के जो प्रतिफल है, जो रिटर्न्स है वो क्या है, एक साथ बदलते हैं, तो ऐसा किसके द्वारा परिलक्षित होता है? कोरिलेशन के थ्रू, लिवरेज के थ्रू, कोवेरियंस और बेटा। बताओ students, hurry up, hurry up guys, hurry up. Afreen फटाफट आंसर कीजिए, क्यों नहीं आंसर कर रहे आप गाइस, फटाफट आंसर कीजिए। Hurry up guys, hurry up, फटाफट आंसर कीजिए कि दो सिक्योरिटी जब एक ही साथ क्या करती हैं, बदलती हैं, दोनों सिक्योरिटी का जो रिटर्न है वो बदलता है, तो आप उसे किसके थ्रू डिनोट करोगे? कोरिलेशन, लिवरेज, कोवेरियंस और बीटा। तो उसे हम डिनोट करते हैं जी कोवेरियंस के थ्रू, यानी कि कोई भी दो सिक्योरिटीज हैं उनमें जो चेंज हो रहा है वो चेंज आप किसके थ्रू, मतलब एक ही साथ वो क्या कर रही हैं, जो रिटर्न है वो आपका चेंज हो रहा है, तो उसे हम करते हैं जी कोवेरियंस के थ्रू।
The transfer by a company of one or more of its business divisions to another newly set up company is called. यानी कि जब एक कंपनी अपने एक या एक से ज्यादा बिजनेस डिवीजन को किसी दूसरी कंपनी को ट्रांसफर कर देती है तो उसे हम क्या कहते हैं? बताओ स्टूडेंट्स, हरी अप। जब एक कंपनी अपने कुछ बिजनेस की डिवीजन्स को किसी दूसरी कंपनी को ट्रांसफर कर देती है तो उसे हम कहते हैं जी डीमर्जर। क्या कहा जाता है उसे? Demerger. Again, what combination of the following factors influences the working capital requirement? कि इनमें से कौन से फैक्टर आपकी वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट को अफेक्ट करते हैं? Market conditions, production policies, firm's goodwill and supply conditions. तो वर्किंग कैपिटल को अफेक्ट करने फैक्टर है जी, एक तो मार्केट की कंडीशंस, कि मार्केट में कंडीशन कैसी चल रही है वो आपकी वर्किंग कैपिटल को अफेक्ट करेगी। प्रोडक्शन पॉलिसी, जी नहीं, प्रोडक्शन पॉलिसी का वर्किंग कैपिटल से कोई लेना देना नहीं है। फर्म की गुडविल, बिल्कुल फर्म की जो गुडविल है वो वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट की आपको वर्किंग कैपिटल मार्केट से ही उठाने, तो आपकी कंपनी की गुडविल कितनी है, अगर आपकी कंपनी की जो गुडविल है वो अच्छी है तो आपको वर्किंग कैपिटल बड़ी ईजिली मिल जाएगी, इजी टर्म्स पे मिल जाएगी, राइट। सेम ऐसे सप्लाई की जो कंडीशंस है वो भी। तो राइट आंसर है जी आपका first, second and fourth, D is the right answer. Which one of the following is not among the assumptions of MM model? MM model का इनमें से कौन सी assumption नहीं है? MM model की इनमें से कौन सी assumption नहीं है? परफेक्ट कैपिटल मार्केट है, बिल्कुल है। Equivalent risk classes, unity for dividend payout ratio and absence of taxes. तो इसने पूछा जो नहीं है, तो परफेक्ट कैपिटल मार्केट तो है, इक्विवेलेंट रिस्क क्लासेस भी है, unity for dividend pay out, ये तो कहते हैं कि डिविडेंड के लिए यूनिटी होनी चाहिए और एब्सेंस ऑफ टैक्सेस। तो राइट आंसर है जी आपका unity for dividend pay out ratio. The most suitable coverage ratio for deciding the debt capacity of a firm. बताओ स्टूडेंट्स, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो गलत देंगे, तो ध्यान से पढ़ो इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि किसी भी एक फर्म की डेट कैपेसिटी को डिसाइड करने के लिए इनमें से सबसे सही रेशो कौन सी है। Most suitable coverage ratio for deciding the debt capacity of a firm.
डेट कैपेसिटी का मतलब क्या होता है गाइस, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए, तभी इस आप इस क्वेश्चन का क्या है आंसर सही दे सकते हो। तो डेट कैपेसिटी का मतलब होता है कि एक फर्म मार्केट से कितना पैसा उठा सकती है, उसकी कितनी कैपेसिटी, मतलब वो मार्केट से लोन कितना ले सकती है, कितना लोन वो क्या है बियर कर सकते हैं, क्योंकि कोई भी कंपनी जितना ज्यादा लोन लेगी उतना ही ज्यादा उसको क्या है उसके ऊपर इंटरेस्ट देना पड़ेगा। तो उसकी कैपेसिटी कितनी है लोन लेने की, तो उसकी किसी भी फर्म की जो कैपेसिटी है लोन लेने की वो इनमें से किसके थ्रू डिसाइड की जाती है। सबसे best most suitable coverage ratio है जी उसके लिए कैश फ्लो कवरेज रेशो, क्योंकि किसी कंपनी का कैश फ्लो कितना है, कितना कैश कंपनी के अंदर आ रहा है और कितना कैश कंपनी से बाहर जा रहा है, कैश फ्लो कवरेज रेशो ही किसी फर्म की डेट कैपेसिटी को डिफाइन करेगी। क्योंकि अगर आपकी जो कैश फ्लो है वो क्या सस्टेबल है कि हाँ इतना कैश तो आपके पास ऑर्गेनाइजेशन में आता ही है, तो वहां पर क्या आप ज्यादा लोन मार्केट से उठा सकते हो। लेकिन अगर आपका जो कैश फ्लो है वो फ्लक्चुएट है, कभी तो बहुत ज्यादा कैश चला जाता है, कभी बहुत ज्यादा कम, कभी बहुत ज्यादा, कभी बहुत कम, तो उस वहां पर आप क्या है डेट की कैपेसिटी जो है वो आपकी क्या होगी, कम होगी। नेक्स्ट है जी आपका which one of the following is the most popular method for estimating the cost of equity. बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। कॉस्ट ऑफ इक्विटी method, cost of equity को डिटरमिन करने के लिए सबसे पॉपुलर मेथड हमारा कौन सा है कॉस्ट ऑफ इक्विटी को मेजर करने के लिए? ऑप्शन है capital asset pricing model, dividend yield method, Gordon dividend discount model, earning yield method. तो गाइस कॉस्ट ऑफ इक्विटी को मेजर करने के लिए सबसे पॉपुलर सबसे मेथड हमारा क्या है, सीएपीएम। कौन सा मेथड है हमारा? CAPM, capital asset pricing model, capital asset pricing model. Which one of the following is not the internal factor affecting the weighted average cost of capital of a firm? कि इनमें से कौन सा फैक्टर एक फर्म की weighted average cost of capital को अफेक्ट करने वाला इंटरनल फैक्टर नहीं है। Weighted average cost of capital को अफेक्ट करने वाला इंटरनल फैक्टर नहीं है। देखो guys, investment policy of the firm, company की अंदर की बात है इन्वेस्टमेंट पॉलिसी, ठीक है। Capital structure of the firm, ये भी क्या है आपका कंपनी की अंदर की बात है, कंपनी का कैपिटल स्ट्रक्चर कंपनी का। इसने पूछा इंटरनल फैक्टर नहीं है। डिविडेंड पॉलिसी फॉलोड, की कंपनी डिविडेंड पॉलिसी कौन सी फॉलो कर रही है, डिविडेंड कितना देना है कितना नहीं देना, ये भी कंपनी के इंटरनल फैक्टर्स जो उसके शेयर होल्डर्स है उसके ऊपर डिपेंड करता है। Market risk premium, market risk ये क्या है आपका कंपनी का इंटरनल फैक्टर नहीं है, ये क्या है कंपनी के बाहर का फैक्टर है कि मार्केट में कितना रिस्क है, market risk premium for the firm. तो इंटरनल, तो राइट आंसर है जी आपका market risk premium for the firm.
Most common approach for analysing the capital structure of a firm is, answer यहां पर आपको दिख रहा है पहले ही, तो यही आंसर है जी कंपैरेटिव एनालिसिस, कि किसी भी फर्म के कैपिटल स्ट्रक्चर को एनालाइज करने की जो सबसे कॉमन अप्रोच है वो कौन सी है हमारी कंपैरेटिव एनालिसिस। कौन सी है जी वो comparative analysis. Mutually exclusive projects can be more accurately ranked as per, कि जो हमारे म्यूचुअली एक्सक्लूसिव प्रोजेक्ट्स हैं उनको हम सही तरीके से जो रैंक है इनमें से किस मेथड के थ्रू दे सकते हैं। Mutually exclusive events, mutually exclusive projects को इनमें से किस मेथड के थ्रू जो रैंक देना है वो बल, वो सबसे ज्यादा सही रहेगा। Internal rate of return method, net present value method, modified internal rate of return या फिर अकाउंटिंग और average rate of return method. बताओ स्टूडेंट्स, हरी अप। उमा भारती, आफरीन, फटाफट आंसर कीजिए। I am waiting for your response guys, फटाफट फटाफट आंसर कीजिए। Uma Bharti, Afreen. And guys please like the video and please share the video. Good evening ji, good evening Uma, कैसे हो? आफरीन कह रही है C, modified internal rate of return. Mutually exclusive projects को सबसे ज्यादा सही रैंक देने के लिए जो मेथड है वो है जी आपका एनपीवी। कौन सा मेथड है? Net present value method. इस मेथड के थ्रू जो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव हमारे प्रोजेक्ट्स होते हैं उन प्रोजेक्ट्स को हम बिल्कुल सही तरीके से क्या है रैंक दे सकते हैं। नेक्स्ट है जी आपका financial leverage in a firm is positively affected by. जो फाइनेंशियल लिवरेज है एक फर्म का इनमें से किसके थ्रू पॉजिटिवली अफेक्ट होता है? Intensity of tangible assets, operating leverage, profitability और टैक्स रेट। बताओ students, hurry up. Financial leverage in a firm is positively affected by, answer है जी आपका intensity of tangible assets. Intensity of tangible assets ये क्या है हमारे फाइनेंशियल लीवरेज को पॉजिटिवली अफेक्ट करता है। माधुरी शर्मा का बिल्कुल सही आंसर आया है, well done Madhuri, well done, बहुत बढ़िया।
नेक्स्ट है जी आपका which combination of the following two statements A and R is correct. Assertion में कहा गया है the IRR of a project is the discount rate which reduces its NPV to zero. IRR क्या है? एक ऐसा डिस्काउंट रेट है जो हमारे एनपीवी को क्या करता है, जीरो तक करता है। जी ये बिल्कुल सही कंडीशन है, बिल्कुल सही कहा गया है। रीजन में क्या कहा गया, a project is worth accepting if the IRR exceeds the cost of capital, कि किसी भी प्रोजेक्ट को हम सिर्फ तभी एक्सेप्ट करेंगे अगर हमारा जो आईआरआर है वो कॉस्ट ऑफ कैपिटल से क्या हो, ज्यादा हो, क्या हो वो हमारा कॉस्ट ऑफ कैपिटल से ज्यादा हो। तो ये भी जो है आपका बिल्कुल सही स्टेटमेंट दी गई है। तो दोनों की दोनों जो स्टेटमेंट है वो आपकी क्या है, सही है, क्योंकि हम किसी भी प्रोजेक्ट को सिर्फ तभी एक्सेप्ट करेंगे जब वो हमारी कॉस्ट ऑफ कैपिटल से ज्यादा रिटर्न हमें प्रोवाइड कर रहा हो। अगर हमारी जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल है वो ही पूरी नहीं होगी तो हम उस प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट ही नहीं करेंगे, क्योंकि हमारे किसी बिजनेस का ये मेन मोटिव रहता है कि हमें जो हमारी कॉस्ट है वो कॉस्ट तो एटलीस्ट हमें पूरी होनी ही होनी चाहिए। नेक्स्ट है जी, a company should pay minimum dividend to its share holder, की एक कंपनी को अपने सभी शेयर होल्डर को मिनिमम डिविडेंड तो देना ही देना चाहिए, राइट। रीजन में कहा गया dividends are heavily taxed than capital gain, कि जो डिविडेंड है उसके ऊपर ज्यादा टैक्स लगाया जाता है as compare to capital gain. तो कौन सी स्टेटमेंट गाइस ठीक है और कौन सी गलत है, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है। तो गाइस इसका आंसर है जी आपका दोनों की जो दोनों स्टेटमेंट है वो दोनों स्टेटमेंट क्या है हमारी सही, क्योंकि जो कंपनी है उसको अपने शेयर होल्डर को डिविडेंड, मिनिमम डिविडेंड तो देना चाहिए, क्योंकि अगर कोई कंपनी अपने शेयर होल्डर को डिविडेंड नहीं देगी, रेगुलर डिविडेंड नहीं देगी, तो शेयर होल्डर की एक मेंटालिटी बन जाएगी कि ये कंपनी तो डिविडेंड पे ही नहीं करती है या फिर कम पे करती है, तो उसका डायरेक्ट इंपैक्ट किस पे जाएगा, कंपनी की जो शेयर्स होता है उसकी वैल्यू पर, जो कंपनी का मार्केट शेयर है उस पर इफेक्ट होगा, कंपनी के जो शेयर्स का प्राइस है वो क्या हो जाएगा, कम होगा। तो इसलिए कंपनी को अपने शेयर होल्डर को कुछ डिविडेंड तो जरूर देना ही देना चाहिए, मिनिमम, यानी कि something is better than nothing. कुछ भी ना देने से आप चाहे बेशक आपने उनको 10% देना था, लेकिन 10% की बजाय आप 10% नहीं दे सकते, तो 10% की बजाय आप 5% दे दो, 6% दे दो, लेकिन देना जरूरी है। तो असर्शन आपका बिल्कुल सही है। रीजन में कहा गया डिविडेंड्स आर हैवीली टैक्स, जो डिविडेंड है उसके ऊपर क्या है, ज्यादा टैक्स लगाया जाता है। बिल्कुल जितनी भी कंपनीज होते हैं कंपनीज को क्या है 30% टैक्स देना पड़ता है। कितना देना होता है, 30%। यानी कि अगर आप 1 लाख रुपए कमा रहे हो तो उसमें से 30,000 रुपए तो आपको क्या है गवर्नमेंट को एज अ टैक्स ही देने पड़ेंगे, और आपके पास कितने बचे, सत्तर हजार। कमाए आपने एक लाख, लेकिन उसमें से तीस हजार किसको दे दिए, टैक्स की फॉर्म में गवर्नमेंट को प्रोवाइड कर दिए, और आपके पास सिर्फ कितने बचे, सत्तर हजार। तो डिविडेंड है उसके ऊपर ज्यादा टैक्स लगाया जाता है as compare to capital gain. तो दोनों के दोनों जो हमारी स्टेटमेंट है वो बिल्कुल सही है। <coughs> नेक्स्ट है जी dividend irrelevance hypothesis is implied in the. बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। डिविडेंड इररेलेवेंस मॉडल हमारा किस में दिया गया है? ट्रेडिशनल मॉडल में बात कही गई है, वोल्टर मॉडल में बात की गई है, गॉर्डन मॉडल में बात की गई है, फिर एमएम। गाइस जैसे आप सभी को पता है कि जो इररेलेवेंट थ्योरीज है वो हमारी सारी किसने प्रोवाइड की है, हमारी एमएम मॉडल ने। चाहे वो कैपिटल स्ट्रक्चर की थ्योरी हो, चाहे वो डिविडेंड से रिलेटेड हो, वो सब हमारी जो थ्योरीज है वो किसने दी है, एमएम ने। तो राइट आंसर है जी आपका एमएम मॉडल, एमएम मॉडल। तो गाइज ये थे आपके previous year questions of financial management. तो गाइज इसी तरह के और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के साथ हमारे साथ टीचर्स अड्डा पर जुड़े रहिए। डेली साढ़े चार बजे फोर थर्टी पे हमारी क्लास रहती है, जिसमें हम क्या है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के थ्रू आपकी कॉन्सेप्ट समझाने की, आपको प्रैक्टिस कराने की और आपको एग्जाम का पैटर्न बताने की, किस तरह से जो एग्जाम है वो क्वेश्चन है वो पूछे जाते हैं, कौन से यूनिट से जो क्वेश्चन है वो हाई लेवल के रहते हैं, कौन सी यूनिट से जो क्वेश्चन है वो थोड़े मीडियम लेवल के रहते हैं। और गाइस अपनी कॉन्सेप्ट को अच्छे से क्लियर करने के लिए ट्वेंटी थर्ड अगस्त से हमारा जो बैच है वो स्टार्ट हो रहा है पेपर वन के लिए भी और पेपर टू के लिए भी। पेपर टू में जो हमारा कॉमर्स है, जो मेन सब्जेक्ट जिन स्टूडेंट्स का क्या है कॉमर्स है, उसके लिए पेपर टू और इन दोनों का जो कॉम्बो पैक है वो हमारा बिल्कुल ही नॉमिनल सी अमाउंट में आपको मिल रहा है। तो guys please like the video and please share the video. अगर आपको अपनी कॉन्सेप्ट्स को बिल्ड करना है, अपनी कॉन्सेप्ट कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग अगर आपको बनानी है तो हमारे साथ जुड़े रहिए, बने रहिए और बैच को परचेज कीजिए। And please like the video and please share the video. जो भी आपके UGC NET के फ्रेंड सर्कल है जो UGC NET के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, please guys like the video and share the video को प्लीज़ आप बैच को परचेज कीजिए, क्योंकि इतनी कम अमाउंट में आपको कोई भी चैनल प्रोवाइड नहीं करने वाला है UGC NET की कोचिंग। और गाइज सबसे इम्पोर्टेंट, अगर आपको किसी भी स्टेज पर ये लगे कि हमें मैडम का पढ़ाया हुआ समझ नहीं आ रहा है, क्योंकि हम आपको कॉन्सेप्ट को बिल्कुल डीप अंडरस्टैंडिंग, एक ही चीज़ को बार बार रिपीट करके आपको बार बार समझा के जब तक आपको समझ में नहीं आएगा हम आपको समझाते रहेंगे।
तो गाइज आप प्लीज बैच को परचेज कीजिए और आपको परचेज करते हुए क्या है, इस कोड को यूज करना है। तो आज गाइज कौन कौन से स्टूडेंट्स हैं जो आज बैच को परचेज कर लेंगे, बताओ स्टूडेंट्स, फटाफट थम्स अप दे के मुझे फटाफट बताए कि कौन कौन से आज स्टूडेंट्स हैं जो इस बैच को परचेज कर लेंगे, पेपर वन के लिए भी और पेपर टू के लिए भी। अगर आपको पेपर वन के लिए करना तो आप पेपर वन के लिए भी कर सकते हो, पेपर टू के लिए करना तो पेपर टू के लिए, वरना मेरी राय तो रहेगी पेपर वन और पेपर टू दोनों के लिए ही आप क्या है बैच को परचेज करो, क्योंकि बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपके पास है, क्योंकि बहुत ही लिमिटेड टाइम में आपको क्या है बहुत ही कम प्राइस में आपको जो बैच है वो मिल रहा है और आप दो महीने का आपके पास टाइम, और जो एग्जाम है उसका रिजल्ट भी अब की बार क्या है ट्वेल्व परसेंट आने वाला है। तो गाइज आफरीन, उमा और बाकी जितने भी स्टूडेंट्स कनेक्टेड है, प्लीज आज आप बैच को परचेज कर लीजिएगा। तब तक के लिए good bye, tata, take care, अपना ध्यान रखो, पढ़ते रहो, पढ़ते रहो, पढ़ते रहो, क्योंकि पढ़ना ही जीवन है, पढ़ोगे तो ही आगे बढ़ोगे। Thank you so much guys, कल मिलेंगे दोबारा। फर्स्ट इंस्टॉलमेंट जी आपका देखो टोटल, आप पहले मुझे ये बताओ कि आपको पेपर वन और पेपर टू दोनों का कॉम्बो पैक लेना है या सिर्फ पेपर वन का लेना है या सिर्फ पेपर टू का लेना है। आपको मैं एक नंबर देती हूँ, आप इस नंबर पे मुझे कॉल करिएगा। मैं आपको नंबर दे रही हूँ, अगर आपको कुछ भी पूछना है तो आप इस नंबर पे कॉल करके पूछ सकते हैं, आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। Nine zero one three two one two zero two zero, आप इस नंबर पे कॉल करके क्या है सारी की सारी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। आपकी फर्स्ट इंस्टॉलमेंट क्या रहेगी, बहुत ही नॉमिनल गाइस, इतना सेवेंटी सेवन परसेंट का डिस्काउंट आपको कहीं भी नहीं मिलेगा। आफरीन प्लीज कल और परसों के वेट में मत रहो, क्योंकि बहुत ही लिमिटेड सी सीट है और अर्ली बर्ड्स के लिए क्या है सेवेंटी सेवन परसेंट का डिस्काउंट है। तो कभी आप ये ना है कि आप पीछे रह जाओ और आपको सेवेंटी सेवन परसेंट का डिस्काउंट ना मिले, क्योंकि अगर आपको परचेज करना ही है तो क्या कल और क्या आज, जब परचेज करना ही है, जब आपको अपना एग्जाम क्लियर करना ही है कि हाँ मैडम मेरे को इसी बार फर्स्ट अटेम्प्ट में ही अपना एग्जाम क्वालिफाई करना है। और इस बार के एग्जाम स्पेशल क्यों है, क्योंकि ट्वेल्व परसेंट, ट्वेल्व परसेंट रिजल्ट जाने वाला है गाइस। ट्वेल्व परसेंट कम नहीं होता, ट्वेल्व परसेंट हर बार सिर्फ सिक्स परसेंट रिजल्ट जाता है, लेकिन अब की बार क्या है आपका जो रिजल्ट है वो ट्वेल्व परसेंट जाएगा। तो गाइस फटाफट बिल्कुल अपना परचेज कर लीजिए। And thank you so much, and please like the video and please share the video among your friend circle. तब तक के लिए good bye, tata, take care, पढ़ते रहिए।